तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल studycircle में। और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं BPSC 2024 के लिए बिहार के बजट पर कुछ ऐसे फैक्ट जो कि BPSC अक्सर पूछता रहा है और जो आंकड़े पूछता है उसके संदर्भ में हम स्पेशली बात करेंगे। तो बिहार बजट की अगर हम बात करें 2023-24 की, तो बिहार के वित्त मंत्री श्री विजय कुमार चौधरी जी ने 28 फरवरी 2023 को वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए राज्य का बजट प्रस्तुत किया है ना। और हम 24-25 की बात नहीं कर रहे हैं, 23-24 की बात कर रहे हैं प्रीवियस ईयर का, क्योंकि 24-25 का आप चलो करंट में है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मे बी इसे पूछ सकता है तुलनात्मक रूप से, तो इसलिए देखेंगे जो बजट का मुख्य अंश है अगर हम उसको देखें तो 2023-24 के लिए बिहार का जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद या जीएसडीपी जो कि मौजूदा कीमतों पर है वो आठ दशमलव पाँच नौ पाँच नौ लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान रखा गया था, जिसमें 2022-23 जो कि सात दशमलव आठ नौ लाख करोड़ रुपया था उसकी तुलना में आठ दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि की है। यानी कि वर्ष 2022-23 में जहां यह सात दशमलव आठ नौ लाख करोड़ रुपये का जीएसडीपी था बिहार का, वहीं 2023-24 में यह आठ दशमलव पाँच नौ लाख करोड़ रुपये का अनुमान होने का कहा गया है। यानी कि 2023-24 में बिहार के जीएसडीपी में आठ दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इसके अलावा जो 2023-24 में जो हमारा खर्च है, यानी कि जो बिहार सरकार का जो व्यय है, जो खर्च है, जिसमें ऋण चुकौती को छोड़कर, यानी कि जो ऋण अदायगी है उसको छोड़कर दो लाख अड़तीस हज़ार चार सॉरी दो लाख अड़तीस हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए जो है ये अनुमानित है कि यानी इतना सरकार को खर्च करना है 2023 में, बाईस तेईस में, सॉरी तेईस चौबीस में, जो 2022-23 के संशोधित अनुमान से 12% कम है। यानी कि 2023-24 में सरकार का जो व्यय है वो थोड़ा सा कम है 2022-23 की अपेक्षा। इसके अलावा बिहार राज्य के द्वारा तेईस हज़ार पाँच सौ उनसठ करोड़ रुपए का कर्ज चुकाया जाएगा 2023-24 के संदर्भ में। और 2023-24 के लिए अगर हम प्राप्तियों की बात करें कि बिहार सरकार की प्राप्ति क्या रही है, जिसमें जो उधारियां हैं उनको छोड़कर दो लाख बारह हज़ार सात सौ उनसठ करोड़ रुपए होने का अनुमान रखा गया है। दो हज़ार तेरह, दो हज़ार तेईस चौबीस का जो प्राप्ति है उसकी बात कर रहा है, जो कि 2022-23 के संशोधित अनुमान से 6% अधिक है। यानी कि वर्ष 2023-24 में बिहार सरकार की जो प्राप्तियां हैं वह वर्ष 2022-23 की अपेक्षा 6% अधिक है।
जबकि 2022-23 में जो प्राप्तियां थीं उधारियों को छोड़कर वह बजट अनुमान से दो प्रतिशत होने का अनुमान रखा गया था, लेकिन 2023-24 के संदर्भ में छः प्रतिशत अधिक है। इसके अलावा 2023-24 में बिहार राज्य का राजस्व अधिशेष जो है चार हज़ार चार सौ उन्यासी करोड़ रुपए, जो कि बिहार के जीएसडीपी का शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत है, उस वो होने का अनुमान है। इसके अलावा 2023-24 की अगर हम राजकोषीय घाटा की बात करें तो यह जीएसडीपी के तीन प्रतिशत यानी कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़ रुपए पर लक्षित है। यानी कि जो बिहार में जो राजकोषीय घाटा होगा 2023-24 में वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़ रुपए का लक्ष्य रखा गया है। जबकि 2022-23 में संशोधित अनुमानों के अनुसार राजकोषीय घाटा जो था वो जीएसडीपी का आठ दशमलव आठ प्रतिशत रहने का उम्मीद है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो जीएसडीपी के साढ़े तीन प्रतिशत के बजट अनुमान से काफ़ी अधिक है, है ना। अब थोड़ी सी बजट तो हो गया, इसके अलावा ये जो बजट के अलावा क्या कहते हैं जो नीतिगत विशिष्टताएं अगर हम देखने को मिले कि बिहार बजट से और क्या निकल के आया, तो कृषि के लिए बहुत सारे मिशन शुरू करने का प्रस्ताव रखा गया है, जिसमें पहला है कि बिहार मिलेट मिशन। तो बिहार मिलेट मिशन जो है थोड़ी सी पढ़ लीजिएगा इसके बारे में समग्र रूप से, कब लॉन्च किया गया, किस मंत्रालय ने लॉन्च किया, लॉन्चिंग डेट क्या थी, इसके क्या लाभ हैं, ठीक है। इसके अलावा बिहार दलहन और तिलहन विकास मिशन, साथ ही साथ राज्य फसल विविधीकरण मिशन, दलहन और तिलहन पर विशेष ध्यान देते हुए चौथा कृषि रोड मैप लागू किया जाएगा। इसके अलावा भूजल संरक्षण के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा। साथ ही साथ सरकारी भर्तियों की अगर हम बात करें तो बिहार लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग और तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा कुल तिरसठ हज़ार नौ सौ पदों को भरने के लिए मांग पत्र दिया गया है। जबकि पुलिस की अगर हम बात करें दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट की अगर हम बात करें तो उसमें पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तिरालीस पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई थी, ठीक है। अब 2023-24 के अगर हम बजट अनुमान की बात करें बिहार सरकार की, तो 2023-24 में दो लाख अड़तीस हज़ार दो सौ सैंतीस करोड़ रुपए का कुल व्यय का लक्ष्य रखा गया है, जो कि 2022-23 के संशोधित अनुमान से 12 प्रतिशत कम है। यानी कि 2022-23 में जो लक्ष्य रखा गया था उससे 12 प्रतिशत कम है। और ये जो व्यय है 2023-24 में, इसमें दो लाख बारह हज़ार सात सौ उनसठ करोड़ रुपए की जो प्राप्ति है और पच्चीस हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए की जो शुद्ध उधारी के माध्यम से पूरा करने का प्रस्ताव रखा गया है, यानी कि कहाँ कहाँ से लाया जा लाया जाएगा ये पैसा, तो इसमें दो करोड़ दो लाख बारह हज़ार सात सौ उनसठ करोड़ रुपए जो हैं ये प्राप्ति से आएगा, जो कि उधारी को छोड़कर है बिहार सरकार के लिए। और पच्चीस हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए जो हैं ये शुद्ध उधारी के रूप में बिहार सरकार प्राप्त करेगी। और जो दो हज़ार तेईस चौबीस में जो कुल प्राप्तियां हैं जो कि उधार के अलावा हैं, वो दो हज़ार बाईस तेईस के संशोधित अनुमान की तुलना में छः प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है। इसके अलावा अधिशेष का जैसा कि बताया आपको चार हज़ार चार सौ उन्यासी करोड़ रुपए के राजस्व अधिशेष का अनुमान लगाया गया है, जो कि जीएसडीपी का शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत है। इसकी तुलना में दो हज़ार बाईस तेईस में राज्य को अट्ठाईस हज़ार तीन सौ उनचास करोड़ रुपए, जो कि जीएसडीपी का तीन दशमलव छः प्रतिशत था, उसके राजस्व घाटे की उम्मीद है। और दो हज़ार तेईस चौबीस के संदर्भ में जो राजकोषीय घाटा है यह जीएसडीपी का तीन प्रतिशत अनुमानित है, जो कि केंद्रीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार केंद्र सरकार द्वारा अनुमानित जीएसडीपी के तीन दशमलव पाँच प्रतिशत की सीमा के भीतर है। यानी कि जो बिहार का जो राजकोषीय घाटा है वो अब स्थिर हो रहा है या कम हो रहा है, जो कि बिहार के लिए एक बेहतर संकेत है। ठीक है, तो ये तो साथियों बिहार बजट 2023 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट, जिन्हें आप फिर से देख लें एक बार ताकि चीज़ क्लियर हो जाए और जो डेटा है वो आपको मिल जाए, तो चीज़ों को आप सही तरीके से ले जा सकें। नमस्कार।